Hello, good morning and welcome back friends. आप देख रहे हैं Pacer Education YouTube channel. आज की इस वीडियो में बात करेंगे 4 सितंबर से रिलेटेड जितने भी इंपॉर्टेंट करंट अफेयर बनती हैं सारी इस वीडियो में कंप्लीट करेंगे, साथ ही काफ़ी सारे एक्स्ट्रा फैक्ट भी यहाँ पे डिस्कस करेंगे। सो पूरे लेसन को ध्यान से और लास्ट तक आप जरूर देखिएगा। इसकी pdf आप डाउनलोड कर सकते हैं नीचे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में से। तो देखिए, सबसे पहले हम बात करेंगे जो लास्ट वीडियो की क्विज थी आपके लिए। क्वेश्चन था कि बीते दिनों किस दिन को विश्व हेपेटाइटिस दिवस यानी कि वर्ल्ड हेपेटाइटिस, हेपेटाइटिस डे के रूप में मनाया गया है। तो करेक्ट आंसर आपका 28 जुलाई को विश्व हेपेटाइटिस दिवस के रूप में मनाया जाता है। अब बात करते हैं देखिए आज की करंट अफेयर की। पहला क्वेश्चन है आज का, institute of genomics and integrative biology और national centre for disease control के शोधकर्ताओं ने किसका उपयोग करके 3 मिनट में कोविड नाइन्टीन Results प्राप्त करने में सफलता हासिल की है? तो करेक्ट आंसर होगा मास स्पेक्ट्रोमीटर। देखिए ध्यान से देखिएगा, यहाँ पर मास स्पेक्ट्रोमीटर से जो है केवल 3 मिनट्स में कोविड नाइन्टीन का पता लगाया जा सकता है कि वो पॉजिटिव है नेगेटिव। ठीक है, यहाँ पर देखिए ये जो नई विधि है ये आरएनए को परिवर्तित किए बिना ही सीधे तौर पर कोविड नाइन्टीन वायरस का पता लग सक, लगा सकती है। देखिए अभी तक हम जैसे कि यूज करते आ रहे हैं, जो इतने भी जो कोविड नाइन्टीन टेस्ट होते थे वो पी जो आरटीपीसीआर जो परीक्षण होता था उसके तहत आरएनए को परिवर्तित करना पड़ता था। इसकी वजह से इसमें काफ़ी ज़्यादा टाइम लगता था इस वाले टेस्ट में। पी जो आरटीपीसीआर टेस्ट था कोविड नाइन्टीन का, ये इसलिए काफ़ी ज़्यादा टाइम कंज्यूम करता था। लेकिन यहाँ पर ये जो नई विधि है ये यहाँ पर मास स्पेक्ट्रोमीटर की, इसके अंदर जो राइबोन्यूक्लिक एसिड है आरएनए, ठीक है, इसको परिवर्तित नहीं करना पड़ता है। ठीक है, इसको बिना परिवर्तित करे जो है इसका पता लगाया जा सकता है। और इसके अंदर ये किस तरीके से काम करता है, इस नई विधि के अंदर दो पेप्टाइड्स की उपस्थिति का पता लगाने पर यह विधि निर्भर करती है। यानी कि जो सार्स कोविड टू वायरस है इसके अंदर जो पेप्टाइड्स उपलब्ध होते हैं, ठीक है, उनको ये डिटेक्ट करती है। और अगर उसमें पेप्टाइड मिले हैं किसी व्यक्ति में तो इसका मतलब है कि वो कोरोना वायरस पॉजिटिव होगा। अगर नहीं मिलते हैं पेप्टाइड्स तो वो नेगेटिव होगा। तो ये इस तरीके से सिर्फ 2-3 मिनट में ये चीज़ें जो है कंप्लीट हो जाती है। तो ये विधि है मास स्पेक्ट्रोमीटर की, ठीक है, ये ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे देखिएगा, हाल ही में किसने जल संरक्षण एवं प्रब-, जल प्रबंधन जैसे महत्वपूर्ण विषय पर लोगों तक पहुंच बनाने के उद्देश्य से water heroes share your stories 2.0 नामक एक प्रतियोगिता का शुभारंभ किया है? यहाँ पर ये प्रतियोगिता जो है हाल ही में जल शक्ति मंत्रालय द्वारा शुरू की गई है, जिसका क्या नाम है, वाटर, यहाँ पर नाम दिया गया है water heroes share your stories 2.0 इसको नाम दिया गया है, जिसको यहाँ पे हाल ही में जो सरकार है उसने जो जल शक्ति मंत्रालय उसके द्वारा इसको जो है यहाँ पर लॉन्च किया गया है। इसका उद्देश्य जो है देश में जल संरक्षण को जन, जन आंदोलन बनाना और पानी के प्रति चेतना को मजबूत बनाना है। ठीक है, इस उद्देश्य को आगे बढ़ाने के लिए जल संसाधन तथा जो नदी विकास एवं गंगा संरक्षण विभाग है, जल शक्ति मंत्रालय है, इन्होंने जो है यहाँ पर इस योजना को, इसको, इस पहल को शुरू किया है, जिसको नाम किया दिया गया है water heroes share your stories या फिर जल नायक अपनी कहानी बताए प्रतियोगिता शुरू की है। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे देखिएगा, मोदी की अध्यक्षता में केंद्रीय मंत्रिमंडल ने भूविज्ञान और खनिज संसाधनों के क्षेत्र में सहयोग को बढ़ावा देने के लिए किसके साथ हुए एक समझौते ज्ञापन को मंजूरी दे दी है? करेक्ट करेक्ट आंसर होगा यहाँ पर आपका फिनलैंड। देखिए फिनलैंड के साथ ही हाल ही में ये समझौता हुआ है। 2 सितंबर को जो केंद्रीय मंत्रिमंडल है इसने भूविज्ञान और खनिज संसाधनों के क्षेत्र में आपसी सहयोग को बढ़ाने के लिए भारत और फिनलैंड के बीच में ये समझौता ज्ञापन को मंजूरी दे दी है। यहाँ पर देखिए जो भारतीय भूवैज्ञानिक सर्वेक्षण और जो फिनलैंड के भूवैज्ञानिक सर्वेक्षण और रोजगार तथा अर्थव्यवस्था मंत्रालय, इसी के बीच में ये समझौता किया गया है, इतना आपको ध्यान रखना है, ठीक है। फिनलैंड के बारे में यहाँ पर हमने बात की है, थोड़ा सा जान लीजिएगा। फिनलैंड जो है इसकी कैपिटल है हेलसिंकी, इसकी कैपिटल है राजधानी, ठीक है। और सना मारिन इसके वर्तमान में प्राइम मिनिस्टर है। करेंसी यहाँ की है यूरो, यहाँ की मुद्रा है, ठीक है, ये ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे देखिए अपना, टाइम्स हायर एजुकेशन ने वर्ल्ड यूनिवर्सिटी रैंकिंग 2021 की घोषणा कर दी है, इसके संदर्भ में सही कथन बताइए। यहाँ पर हम बात कर रहे हैं टाइम्स हायर एजुकेशन द्वारा जो वर्ल्ड यूनिवर्सिटी रैंकिंग 2021 जारी की है उसकी, ठीक है। यहाँ पर देखिए पहला ऑप्शन बोल रहा है कि ऑक्सफोर्ड विश्वविद्यालय इस रैंकिंग में शीर्ष स्थान पर रहा है, बिल्कुल सही है। पहला ऑप्शन आपका टॉप पर, अगर आपसे पूछा जाता है कि इस रैंकिंग में टॉप पर कौन है तो ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी इसमें टॉप पर है, ठीक है। उसके बाद में दूसरा है कि चीन का सिंघुआ विश्वविद्यालय शीर्ष 20 में शामिल एकमात्र एशियाई विश्वविद्यालय, तो ये भी सही है। यहाँ पे देखिए टॉप 20 में एकमात्र एशियाई विश्वविद्यालय शामिल हुआ है इस रैंकिंग में, और वो कौन सा है, चीन का जो सिंघुआ विश्वविद्यालय है वो इसमें शामिल हुआ, ठीक है। तीसरा ऑप्शन यहाँ पे बोल रहा है कि जो रैंकिंग है इसमें तिरानवे देशों के 1527 उच्च शिक्षा संस्थानों को शामिल किया गया है, तो ये भी सही है। तिरानवे देशों की जो है ये रैंकिंग थी जिसमें 1527 शिक्षण संस्थान शामिल किए गए हैं। तो आपके तीनों ऑप्शन सही है यहाँ पर, तो आंसर आपका हो जाएगा उपरोक्त सभी सही है। चलिए थोड़ा सा और यहाँ पे बात करते हैं इसके बारे में। देखिए यहाँ पे भारत की स्थिति के बारे में अगर मैं बात करता हूँ इस रैंकिंग को लेकर, तो यहाँ पर जो वर्ल्ड यूनिवर्सिटी रैंकिंग का टॉप 400 में भारत की सिर्फ दो यूनिवर्सिटी ने इस जो है स्थान बनाया है, जिसमें के लिए टोटल यहाँ पर तिरसठ यूनिवर्सिटी क्वालिफाई हुई थी, जिसमें से यहाँ पे जो आईआईएससी बेंगलोर और जो आईआईटी रोपड़ है ये टॉप 400 यहाँ पे चार टॉप 400 में जगह बन, बनाई है मात्र इन दोनों यूनिवर्सिटी ने। यानी कि भारत की जो स्थिति है इसके अनुसार काफ़ी ख़राब है।
एजुकेशन के क्षेत्र में, ठीक है, ये आपको ध्यान रखना है। नेक्स्ट यहाँ पे देखिए क्वेश्चन है अपना, जो वर्चुअली श्रीलंका ने, श्रीलंका की अध्यक्षता में 2 सितंबर 2020 को भारत ने बिम्स्टेक की बैठक में भाग लिया है। इस वर्चुअल बैठक में भारत का प्रतिनिधित्व किसने किया है? देखिए क्वेश्चन थोड़ा समझिएगा, बोल रहा है कि जो हाल ही में बिम्स्टेक की बैठक हुई थी उसकी अध्यक्षता किसने की है? श्रीलंका ने की है वर्चुअली, ठीक है। लेकिन इसमें अगर हम बात करते हैं, यहाँ पे पूछा जा रहा है कि इस बैठक में भारत का नेतृत्व यानी भारत का प्रतिनिधित्व है, प्रतिनिधित्व है वो किसने किया है? तो करेक्ट आंसर होगा जो विदेश मंत्रालय के सचिव पूर्व सचिव विजय ठाकुर सिंह है, इन्हीं के द्वारा यहाँ पर इस बिम्स्टेक की बैठक का मेजबानी की गई है भारत की तरफ से। इतना आपको ध्यान रखना है। चलिए थोड़ा विस्तार से बात करते हैं यहाँ पर। पहले तो इस बैठक की बात करते हैं। तो यहाँ पर देखिए भारत ने बिम्स्टेक की बैठक में भाग लिया है अभी जो 2 सितंबर को संपन्न हुई है, ठीक है। और सदस्य देशों के बीच में सहयोग या विस्तार करने के तरीके पर चर्चा हुई इसमें। साथ ही जो वर्तमान में जो कोविड नाइन्टीन की जो 19 चुनौतियाँ हैं उनसे निपटने के लिए इस बैठक में यहाँ पर चर्चा हुई है। ये तो हो गया बिम्स्टेक की बैठक के बारे में। थोड़ा बिम्स्टेक के बारे में आपको बता देते कि बिम्स्टेक है क्या, ठीक है। चलिए थोड़ा सा यहाँ पे मैप के जरिए आपको दिखाते हैं। इसके जो सदस्य देश हैं वो है 7 सदस्य देश है इसके। बिम्स्टेक के सदस्य देश कितने? 7 हैं, जिसमें हमारा इंडिया है, नेपाल है, भूटान है, यहाँ पे बांग्लादेश, म्यांमार और यहाँ पर जो आपका श्रीलंका और थाईलैंड, ठीक है। ये 7 देश जो हैं इस बिम्स्टेक के सदस्य हैं, जिसकी स्थापना कब हुई थी? इसकी स्थापना हुई थी 1997 में जो है इस बिम्स्टेक की स्थापना की गई थी बैंकॉक में, ठीक है। उस समय यहाँ पर जो है केवल 4 सदस्य थे इसके, जिसमें बांग्लादेश, श्रीलंका, भारत और थाईलैंड शामिल थे, ठीक है। बाद में ये और जुड़े हैं 4 के अलावा। तो ये तो हो गया बिम्स्टेक। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे देखिएगा, पीएम मोदी की अध्यक्षता में केंद्रीय मंत्रिमंडल ने जम्मू और कश्मीर की भाषा विधेयक 2020 के तहत हिंदी, उर्दू, डोंगरी, अंग्रेजी और कश्मीरी सहित कुल कितनी भाषाओं को केंद्र शासित प्रदेश की आधिकारिक भाषा के रूप में मंजूरी दे दी है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है यहाँ पर। देखिए हाल ही में जो है यहाँ पे जम्मू कश्मीर भाषा विधेयक 2020 पारित हुआ है, जिसके तहत यहाँ पर जो हिंदी, उर्दू, डोंगरी, अंग्रेजी और कश्मीरी जो भाषा है इनको यहाँ की आधिकारिक भाषा के रूप में मंजूरी दे दी है। तो टोटल कितनी भाषाओं को मंजूरी दी गई है ये यहाँ पर पूछा जा रहा है। तो करेक्ट आंसर होगा 5 भाषाओं को, ठीक है। 5 भाषाओं में एक उर्दू शामिल है, हिंदी, डोंगरी, अंग्रेजी और कश्मीरी। ये आपको जरूर ध्यान रखना है, वेरी इंपॉर्टेंट। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे देखिएगा, किस हवाई अड्डे को ऊर्जा प्रबंधन में उत्कृष्टता के लिए 21वें राष्ट्रीय पुरस्कार में नेशनल एनर्जी लीडर और एक्सीलेंस एनर्जी एफिशिएंट यूनिट पुरस्कार प्रदान किया गया है? तो ये पुरस्कार प्रदान किया गया है जो हैदराबाद अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा है, इसको हाल ही में ये ऊर्जा प्रबंधन के क्षेत्र में, ऊर्जा प्रबंधन के क्षेत्र में यहाँ पर जो है ये यहाँ इक्कीसवें राष्ट्रीय पुरस्कारों में एनर्जी नेशनल लीडर और एक्सीलेंस एनर्जी एफिशिएंसी यूनिट पुरस्कार प्रदान किया गया है। ये आपको ध्यान रखना है। किसको? हैदराबाद अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा, जिसे जीएमआर द्वारा संचालित किया जा रहा है, या फिर आप कह सकते हो जो राजीव गांधी अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा है हैदराबाद का, इसको, ठीक है, ये आपको ध्यान रखना है। इसी के अलावा एक और जो पुरस्कार है राष्ट्रीय इस्पात निगम लिमिटेड जो विशाखापट्टनम है स्टील प्लांट, ठीक है, इसको दिया गया है। कौन सा पुरस्कार दिया गया है? ऊर्जा प्रबंधन में उत्कृष्टता के लिए जो राष्ट्रीय पुरस्कार प्रतियोगिता है, इसमें इनको एक्सीलेंट एनर्जी इफिशियंट यूनिट का पुरस्कार दिया गया है। तो ये दोनों आपको ध्यान रखना है। एक तो यहाँ पर जो विशाखापट्टनम स्टील प्लांट है इसको दिया गया है एनर्जी एक्सीलेंट एनर्जी इफिशियंट पुरस्कार, और एक यहाँ पे हैदराबाद अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे को दिया गया है कौन सा, यहाँ पर जो एक्सीलेंस एनर्जी एफिशिएंट पुरस्कार और नेशनल एनर्जी लीडर, ठीक है, तो ये दोनों आपको ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, तमिलनाडु में जो मुख्यमंत्री पलानी स्वामी है इनके द्वारा की एक नई पहल के तहत जो है भारत की पहली महिला जो एम्बुलेंस ड्राइवर है उसके रूप में किसको नियुक्त किया गया है। देखिए जो यहाँ पर तमिलनाडु की जो मुख्यमंत्री है पलानी पलानी स्वामी, ठीक है, इन्हों के द्वारा एक नई पहल शुरू की गई है और हाल ही में इन्होंने जो है जो एम्बुलेंस सेवा है उसको शुरू किया है, 108 एम्बुलेंस सेवा को, जिसमें भारत की पहली महिला एम्बुलेंस ड्राइवर को यहाँ पर नियुक्ति दी गई है। और इनका नाम क्या है? एम वीर लक्ष्मी इनका नाम है, जिनको आप यहाँ पे देख सकते हैं। एम वीर लक्ष्मी देश की पहली महिला एम्बुलेंस ड्राइवर होगी, ये आपको ध्यान रखना है, जिसको हाल ही में यहाँ पे नियुक्ति दी गई है। जो यहाँ मुख्यमंत्री है यहाँ के या के पलानी स्वामी, ठीक है, इनके द्वारा इसको नियुक्ति दी गई है राज्य के अंदर, ठीक है, ये आपको ध्यान रखना। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, मंत्रिमंडल की नियुक्ति समिति ने रेलवे बोर्ड के वर्तमान चेयरमैन जिनको रेलवे बोर्ड का मुख्य कार्यकारी अधिकारी यानी कि सीईओ नियुक्ति करने को मंजूरी दे दी है। यहाँ पर देखिए करेक्ट आंसर होगा आपका, जो यहाँ पे वीके यादव है रेलवे बोर्ड के वर्तमान चेयरमैन है ये, ठीक है, इनको यहाँ हाल ही में रेलवे बोर्ड का मुख्य कार्यकारी अधिकारी यानी कि सीईओ नियुक्त करने की घोषणा कर दी है या मंजूरी दे दी है, इतना आपको ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, निम्न में से कौन नागरिक उड्डयन सुरक्षा ब्यूरो की पहली महिला निदेशक बनी है? नागरिक उड्डयन सुरक्षा ब्यूरो की पहली महिला महानिदेशक है उषा पांडे, इसका करेक्ट आंसर होगा। देखिए उषा पांडे जिनको आप यहाँ पे देख रहे हैं, इस पद पर नियुक्त होने वाली ये पहली महिला और तीसरी आईएएस अधिकारी है, ये चीज़ आपको रट लेना है, ठीक है। उषा का जो है केंद्रीय प्रतिनियुक्ति कार्यकाल 16 जुलाई 2022 तक रहेगा, यानी कि इनका कार्यकाल कब तक रहेगा? 16 जुलाई 2022 तक जो है इस पद पर ये रहेंगे। यानी कि नियुक्ति राकेश अस्थाना के स्थान पर की गई है, ये भी आपको ध्यान रखना है, जिनको हाल ही बीते दिनों जो है सत्रह अगस्त को सीमा सुरक्षा बल बीएसएफ का महानिदेशक नियुक्त किया गया है। तो राकेश अस्थाना को जो है यहाँ पे बीएसएफ का महानिदेशक चुन दिया गया है और इनकी जगह जो है यहाँ पर इनको दे दी गई है जो मैंने आपको नाम बताया है उषा पांडे। तो नागरिक उड्डयन सुरक्षा ब्यूरो की ये पहली महिला निदेशक बनी है, ठीक है, उषा पांडे। नेक्स्ट क्वेश्चन आज की जो क्विज है आज का, इसका आंसर आपको नीचे लिखना है कमेंट बॉक्स में। तो क्वेश्चन है कि देखिए महिला एशियाई कप 2022 की मेजबानी किस देश के पास है, ये आपको बताना है। जो भी करेक्ट आंसर है आपको नीचे कमेंट बॉक्स में लिखना है। सो गाइज ये थी आज की करंट अफेयर। होप आपको वीडियो पसंद आई है तो लाइक शेयर जरूर कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, धन्यवाद।